बर्मूरा ट्रेंगल एक ऐसी जगा जहां से कई सारे समुंद्री और हवाई जहास गाइब हो चुके हैं यह एक ऐसा एडिया है जो नौत अट्लांटिक महासागर में फ्लोरेडा, प्यूटोरी को और बर्मूरा को जोडने वाला एक ट्रेंगल है जिसके अन्दर के एडिया को बर्मूरा ट्रेंगल केहते हैं कहते हैं कि बर्मूरा ट्रेंगल की मिस्टरी लगभग 500 सालों से भी है देख पुरानी इस ट्रेंगल के पास पहुँचते हैं बड़े से बड़े समुंद्री और हवाई जहास काय बहुचाते हैं कुछ लोग इस ट्रेंगल भी कहते हैं क्या है इस चगहा कर रहे हैं यहाँ पर कोई पैरनौलमर एक्टिवीटी यहां पिर यहां एलियन कहा थे यहां फिर कोई व्यग्यानिक कारण तो चलिए जानते हैं आज की इस वीडियों में बर्मूरा ट्रेंगल के बारे में सबसे पह में एक रहस में आग का गोला दिखाई दिया था जो सीधा जाकर समंदर में गिर गया था तभी इसे बरुण ट्रेंगल एक मिस्ट्री बन गया है फ्लाइट 19 फ्लाइट 19 एक ग्रुप था पांच नेवी बॉमर्स का जो 5 दिसंबर 1945 में एक ट्रेनिंग मिशन के लिए फ्लोरेडा से उड़े थे इन प्लेंट में 14 लोग थे जो की सभी एक्सपिरियंस्ट पाइलट थे इन प्लेंट का लीडर था लेफ्टिनेंट चार्ल्स ट्रीलर के कमपास ने अचानक से काम करना बंद कर दिया और बर्मर्स ट्रेंगल में आते हैं इन सभी प्लेंट का रेडियो कॉंटेक्ट हो गया ना कभी फ्लाइट्स का मलबा मिला और ना ही कभी क्रू मेंबर्स की बोड़ी इस तरह की घटनाओं ने बर्मर्ट्रेंगल को रहस्से मई बना दिया था बर्मर्ट्रेंगल के बारे में वेग्यानिकों ने कई सारी थेयोरीस बताई हैं कहा गया कि ये जहाज किसी दुर कि शिकार हो गए हो वहीं कुछ लोग इट घटनाओं को पैरनॉर्मल एक्टिविटी से जोडते हैं और कुछ इनके पीजे की वज़ एलियन्स को बताते हैं कई लोग तो ये भी दावा करते हैं कि बर्मर्ट्रेंगल में कुछ ऐसी सकती हैं जो समुंद्री और हवाई जहा प्रेब जरूर कर देना